Hello friends, welcome back to our channel panghaltechnology। और फ्रेंड्स, आज की जो ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे तीन क्वेश्चन। क्या आपको पता है कि ESIC में Form-7B क्या होता है, किस लिए होता है और आपको Form-7B कैसे मिलेगा? अगर आपको इन क्वेश्चन का आंसर नहीं पता है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Form-7B क्या होता है, किस लिए ये यूज होता है और कैसे आपको ये मिलेगा। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसी ही लेटेस्ट वीडियोज हैं उनका नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलता रहे। तो फ्रेंड्स, जो Form-7B होता है, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि Form-7B जो होता है उसको हम Medicalacceptancecard भी बोलते हैं और ये आपको अपने एम्प्लॉयर से मिलता है। ये किस लिए होता है? क्योंकि जब आप किसी भी ESIC hospital में या डिस्पेंसरी में अपना ट्रीटमेंट करवाते हैं और जब आपको लगता है कि आपको एक स्पेसिफिक ये दिक्कत है और इसका डॉक्टर यहाँ पे अच्छे डॉक्टर ये हैं, तो आप अपनी कंपनी के पास जाके उनसे बोलते हैं कि मेरे को Medicalacceptancecard दीजिए और वो कंपनी उसको प्रिंट करके उस पर साइन स्टैम्प करके आपको वो कार्ड देती है और वो कार्ड फिर आप ESIC hospital जाके और जो डॉक्टर होते हैं उनसे उनकी डिटेल फिल करवा के साइन करवा के अपने पास रख लेते हैं। इन केस नेक्स्ट टाइम जब भी आपको जाना होता है अपने ट्रीटमेंट के लिए तो आप डायरेक्ट वो Medicalacceptancecard दिखा के और डायरेक्ट उस डॉक्टर के पास जाके अपना ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। तो ये एक Medicalacceptancecard होता है। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ गूगल पे। ESIC 7B form is also called as ESIC Medical Acceptance Card. It is a request type of form of insured person or employee who wants to include him her under particular of doctor for treatment in ESIC hospital. यानी कि अगर आप कोई पार्टिकुलर डॉक्टर, एक स्पेशल डॉक्टर है कि उनके पास ही आपको ट्रीटमेंट करवाना है, तो उस केस में आप ये एक रिक्वेस्ट कर सकते हैं अपने एम्प्लॉयर से, ये Form-7B जिसको हम Medicalacceptancecard बोलते हैं, प्रिंट करवा के, साइन स्टैम्प करवा के, डॉक्टर की डिटेल डलवा के और आप स्पेसिफिक उस डॉक्टर के पास अपना ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। अब ये आपको Form-7B कैसे मिलेगा? तो इससे ये तो क्लियर है कि जो Form-7B रहता है वो आपको अपनी कंपनी से मिलेगा। आपकी कंपनी आपका Form-7B आपको कैसे प्रिंट करके देगी वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आपको ESIC के पोर्टल पे जाना है। अगर ये वीडियो आप एज ए एम्प्लॉयर देख रहे हैं तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एज ए एम्प्लॉय देख रहे हैं तो आपके लिए भी ये वीडियो इंपॉर्टेंट है। तो जैसे ही आप ESIC portal पर जाते हैं, जो एम्प्लॉयर लॉगिन है उस पर आप क्लिक करेंगे और अपनी कंपनी का जो यूजर ID और पासवर्ड है वो डाल के आप लॉगिन करेंगे। आपकी कंपनी लॉगिन करने के बाद, आप जब लॉगिन हो जाता है आपकी कंपनी का जो पोर्टल होता है उसमें लॉगिन करने के बाद जो इंश्योरेंस पर्सन, जो एम्प्लॉय है, रिक्वेस्ट करता है Form-7B के लिए, उसके लिए उनको ई पहचान कार्ड पे क्लिक करना है। ई पहचान कार्ड पे क्लिक करके जो इंश्योर्ड पर्सन है जिसको 7B चाहिए, ESIC Medicalacceptancecard चाहिए, उसका इंश्योरेंस नंबर डाल के और व्यू पे क्लिक करेंगे। व्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे व्यू काउंटर फॉइल का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है।
जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे, इसको हम TIC बोलते हैं, टेम्परेरी इंश्योरेंस कार्ड। ये हमें नहीं चाहिए क्योंकि एम्प्लॉय ने मांगा है Form-7B, जिसको हम बोलते हैं Medicalacceptancecard. तो इस पेज पे आप देख रहे होंगे ऊपर लेफ्ट साइड में आपको दिख रहा होगा Medicalacceptancecard, click here to view Medicalacceptancecard. इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे, देखिए जो Medicalacceptancecard है वो आपका डाउनलोड हो जाएगा और इसको यहाँ से आपको ओपन करना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे, इस medical कार्ड में होता क्या है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। डाउनलोड होने के बाद आपको इस तरह से एक PDF दिखाई देगी जिसमें ऊपर लिखा होगा Medicalacceptancecard और यहाँ पे आपकी डिटेल रहेगी, आपका नाम, आपका फादर नेम, आपकी कंपनी का नाम और आपकी कंपनी का एड्रेस, सॉरी आपका एड्रेस रहेगा। यहाँ पे आपका नाम, आपके फादर नेम, आपकी कंपनी का नाम और आपका एड्रेस। उसके बाद आपका इंश्योरेंस नंबर, यानी कि इसमें आपकी डिटेल रहेगी और आपकी कंपनी का नाम रहेगा। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे, इसका सेकंड पार्ट रहता है, उसमें देखिए एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन, यानी कि ये वाला जो पार्ट है ये ESIC की तरफ से भरा जाएगा। इसमें यहाँ पे भरा जाएगा कि I apply to be included in the list of doctor. यहाँ पे आप डॉक्टर का नाम बताएंगे कि किस डॉक्टर के अंडर आपको अपना ट्रीटमेंट करवाना है, तो उस डॉक्टर का यहाँ पे नाम लिखा जाएगा। उसके बाद यहाँ पे डॉक्टर का नाम लिखा जाएगा और उसके बाद यहाँ पे आपका साइन होगा, सिग्नेचर और thumb impression of insured person. ये आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे आपका साइन होगा ना कि डॉक्टर का। ऊपर डॉक्टर का नाम लिखा जाएगा, आपका साइन होगा, यहाँ पे डेट डलेगी, किस डेट में आप ESIC में गए थे, ये वाली डिटेल फिल करवाने। यहाँ पे डॉक्टर का कोड नंबर होता है, जैसे आपकी कंपनी का कोड नंबर होता है ESI code number, ऐसे ही डॉक्टर का यहाँ पे कोड नंबर रहता है, वो कोड नंबर यहाँ पे मेंशन करेंगे ESIC वाले। उसके बाद सिग्नेचर ऑफ the doctor, यहाँ पे डॉक्टर का सिग्नेचर होगा और यहाँ पे डॉक्टर डेट डालेगा। उसके बाद इन फ्यूचर जब भी आप जाएंगे उन डॉक्टर के पास, डायरेक्ट आप Medicalacceptancecard दिखा के उनसे अपना ट्रीटमेंट करवा सकते हैं, उनसे मिल सकते हैं। उन डॉक्टर के पास ये रिकॉर्ड रहेगा कि हाँ ये एम्प्लॉय हैं जो मेरे पास आते हैं और इनका ट्रीटमेंट मेरे को करना है। तो ये Medicalacceptancecard एक तरह से एक रिक्वेस्ट की तरह होता है कि आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं डॉक्टर से कि प्लीज़ आप मेरा ट्रीटमेंट करें, मैं जो ट्रीटमेंट है आपके पास ही करवाना चाहता हूँ। और ये आपको Medicalacceptancecard है अपने एम्प्लॉयर की तरफ से मिलेगा। इस पर आप एम्प्लॉयर का सिग्नेचर और स्टैम्प भी करवा सकते हैं और अपना साइन करके डॉक्टर की आप डिटेल इसमें फिल करवा के डॉक्टर के साइन करवा के इसको अपने पास रखेंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में एक छोटा सा अपडेट था कि जो ESIC Form-7B है वो क्या होता है, किस लिए होता है, कैसे आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं और क्या उसका पर्पज़ होता है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much friends.